नमस्कार दोस्तों फिर से स्वागत है आपका एक नए वीडियो के साथ दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ Realme C12 में आप Network Reset कैसे कर सकते हैं या फिर आपके Network में कोई प्रॉब्लम आरी है तो उसे Fix कैसे कर सकते हैं तो Network Reset करने के लिए आपको क्या करना है सेटिंग पर चले जाएंगे और इसके बाद आपको यहाँ पर SIM, Card and Mobile Data पर क्लिक करना है और अपनी SIM सेलेक्ट कर लेनी है जिस SIM में आपको प्रॉब्लम आरी है या फिर जिस से Related आपकी Network में प्रॉब्लम आरी है तो यहाँ पर मैं SIM सेलेक्ट कर लूँगी उसके बाद आपको यहाँ पर Access Point Name पर चले जाना है Access Point Name पर जाने के बाद आपको क्या करना है जिससे आपकी Atle की SIM है या कोई सी भी SIM है आपको यहाँ पर I button पर क्लिक करना है I button पर क्लिक करनी के बाद यहाँ पर आपको APN पर जाना है और यहाँ पर इसका नाम डाल देना है www.google.com ऐसा करने से आपका Network 100% fix हो जाएगा आपको in future कोई भी problem नहीं आईगी और आपका Network boost हो जाएगा आपको अच्छा experience मिलेगा Networking से related और इसको आप OK कर देंगे और इसको scroll करेंगे तो यहाँ पर आपको barrier का option देखने को मिलेगा आपको इस पर क्लिक कर देना है और इसको सबसे उपर वाले को uncheck कर देंगे और बागी को check कर देंगे आपके पास जितने भी है उन सभी को आपको check कर देना है और आप कोई सी भी SIM यूज़ करते हैं चाहिए वो ATAL, GO, Vodafone कोई फरक नहीं पड़ता सभी का Network यहाँ पे fix हो जाएगा आपको यहाँ पे back कर देना है और यहाँ पे आपको save पे click कर देना है और यहाँ पे आप save कर देंगे तो इस step से आप अपने network को fix कर सकते हैं तो आई हो कई सी वीडियो आपको जरूर पसंद आया होगा और वीडियो पसंद आया तो like, share and subscribe जरूर कीजेगा और वीडियो से related कोई problem आती है तो नीचे comment section में आप पूछ लीजेगा तो चलिए मिलते हैं आपको एक next वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार